जै जिवदानी, ब्यूटे विद ऐस्टरोजी की फाउंडर मैं कामी नहीं खरना, आप सभी समझदार सोताओं के साथ एक बार फिर एक चर्चा का विशे लेकर हाजिर हों। 11 जनवरी 2023 को सूरिय उत्तरा शाड़ा नक्षत्र में प्रवेश कर रहे हैं। इससे पहले सूरिय पुर्वा शाड़ा नक्षत्र में थे जो की शुकर का नक्षत्र था और अब अपने खुद के सूरिय के ही नक्षत्र उत्तरा शाड़ा में उनका प्रवेश हो रहा है रातरी 9 बच के 12 मिनिट पर 24 जन्वरी तक तो आप समझ लीजिए कि लगभग ये जो है 12-13 दिनों का पीरिट जो है सूर्य बहुत फॉर्म में रहेंगे क्योंकि सूर्य जो है वो धनुराशी में है धनुराशी गुरु के राशी है सूर्य मंगल के साथ है सूर्य बुद्ध के साथ है तो बुदादी तयोग भी बनाया मंगल भी उनका मित्र है तो आकरमक बनाया बोल्ड बनाया क्रूर बनाया और इसके साथ ही अपना नक्षतर मिल गया उतराशाड़ा तो क्या करेंगे सूर्य सूर्य तो बहुत साथा प्रभावशाली बहुत साथा असर देने वाले खास कर सिंग राश्य वाले लोगों को सिंग लगन वाले लोगों को जिन लोगों को सूर्य कारक है उन लोगों के लिए जिन लोगों की सूर्य की दशा चल रही है उन लोगों के लिए जिन लोगों के लिए सूरी की अंतरदशा, सुक्षमदशा, प्राणदशा रही है उन लोगों के लिए या किसी भी प्रकार से सूर्य प्रभावित कुंडलियों में जैसे ओहदे पे हैं, मिलिटरी में हैं, पुलीस में हैं, निता हैं, अभी निता हैं, किसी बड़े सीट पर वैट हैं हैं, या गौर्मेंट से रिलेक्टेट काम करते हैं, या अपने आप में कोई ऐसा बिजनस करत तो उनके लिए ये सूरे का चेंज जो है मतलब ये भी सूरे का चेंज ही है कि वो अपने नक्षत्र में चले गए तो उनको बल मिला नक्षत्र का और अब वो बहुत जादा काम करने के लिए उद्यत हो गए बहुत बड़ा माइनस पॉइंट यहां पर यह रहेगा कि वहां प है उनकी आपस में ठाना ठानी भी रहेगी शुक्र जो है अपनी जान बचाने की कोशिश करेंगे जबकि सूरे जो है उनको ओवर पावर करके उनको हमेशा आस्त करने की सोचते हैं लेकिन यह कभी-कभी हो पाता है सबसे पहले आपसे नमरा निविदन करदू के सबस्क्राइब कीजे मेरा ये यूट्यूब चैनल यूट्यूब स्लाइश ब्यूटी विद एस्ट्रोजी जब आप सबस्क्राइब करेंगे तो पॉप अप होकर उपर बेल बिटन आएगा जिसे क्लिक करते ही मेरे चैनल की स सूर्य उत्तरा शाड़ा नक्षत्र में जा रहे हैं उत्तरा शाड़ा नक्षत्र क्या है 21 नक्षत्र है उत्तरा शाड़ा नक्षत्र मालिका में 26 डिक्री चार मिनिट से लेकर धनुराशी में मकर राशी में 10 डिक्री तक रहता है और उसके पहला पद जो है धनुराशी में और तीन प्रदुसके मकर राजशी में रहते हैं पुर्वा अशाड़ा के बाद का नक्षत्र है ये और बाद में आने वाले अपराजित तारा समूह को माना गया है उत्तरा अशाड़ा, उत्तरा मतलब बाद का और अशाड मतलब अपराजित होना या अपराजय होना तो ऐसे में उतर अशाडा का मतलब है कि जो कभी भी पराजित नहीं होता वो वाला नक्षत्र जिन लोगों को सुहा रहा है उन लोगों के लिए चुनाव या अन्य परकार की कोई गतिविदियां जो कौर्मेंट से रिल आपके परसनालिटी से रिलेटेड है उस पर बहुत तेजी लाएगा और तेजी लाने के साथ साथ ये समझ लिजिए कि सूर्य इतना प्रभावशाली हो जाएगा तो शुक्र पर क्या असर पड़ेगा वो जर्चा मैं आपके साथ शुक्र के धनुराशी में जाने का क्या असर होगा उस वीडियो में करूंगी फिलालिय समझेजिए कि सूर्य को बहुत जादा बल मिलने जा रहा है दनुराशी में है अपने ही मित्र के घर में है बुद्ध का बल मंगल का बल अपना बल सूर्य के उपाई करने की यहां जरूरत नहीं है कि सूर्य बहुत वित्धों की के बहुत ही सादा तीजस्वी सूर्य उन्हें देखे जा रहे हैं तो उनकी भी हिम्मत होसला बहुत बड़ेगा अब तो ये दोस्ते तीन राशियां सौर्टेड हुई है एक धनुराशी जिनका गुरू भी कार्यन वित्ध हो जाएगा बारस से तरह तरिक को और उसके अलावा सूर्य की अपनी नक्षत्र उसके अलावा मिथुन राशी तो सिंग राशी मिथुन राशी और धनुराशी तीनों राशी अब रभावित हो गई अच्छा प्रभाव लेकर आए और बाकी राशियों के साथ क्या होने वाला है और इन तीन राशियों के सा सूर के गायत्री मंत्र ये सब भी मैं आपके लिए डिस्क्रिप्शन में डाल देती हूँ जल्द ही मैं आधितर देस्त उत्र का पाड़ भी करूँगी तो उसका भी आपको मैं डीटेल में मंत्र दे दूँगी चलिए अब हम ये भी जान ले के शुक्र के मंत्र क्या है वो भी डाल चुकी हूँ वो आप अपने घर में लगा सकते हैं कंठस्त कर सकते हैं जाप कर सकते हैं जब सकते हैं और अपने घर में अगर आपको शुक्र को प्रभावित करना है अपने जीवन को अपनी कुंडली को तो घर में लगाईए चलिए मेश से लेके मीन राशी पर क्या प्रभाव बट रहा है सूरे के उत्तरा शाड़ा मक्षत्र जाने का ये जानते है मेश राशी सूरे आपके पंचम भाव के स्वामी हो जाके बैटे भाग्य भाव में बहुत ही अच्छी स्थिति है के दिमाग का स्वामी जो है दिमागी खेल से ही काम कर रहा है प्रभाव से काम कर रहा है बहुत साथा तेजस्वी और जस्वी स्थिति में अपने कामकाज को समाल रहा है आगे बढ़ रहा है लेकिन यहां पर शुक्र प्रभावित होगा जिसकी जानकारी आपको आगे दी जाएगी फिलहाल आपके बच्चों की उन्नती वीजा लगना आपकी उन्नती ग्यान मार्क बढ़ना दोनों का बच्चों का आपका और आपके व्यवसाय में वृद्धी हो जाना आपके कुछ काम है से जो गौर्मेट रिलेटेड है वो बन जाना मित्रगणों से सहयोग यह सब दिखत है यात्राओं में शुबता यात्राओं में लाब और फाइदा पैसों का आगे आना फाइदे टेंडर्स वगरा पास होना सब दिखता है विरिश शबराशी आपके लिए यह स्थाना नतरण जो है शुक्र का उत्तरा शारा नक्षत्र में प्रविशी शुब नहीं रहेगा आपको अपनी तबियत को समालना पड़ेगा हर प्रकार से हड़ी सकल दान ताके स्पाइन से रिलेटेड दर्दों से रिलेटेड अर्थराइटर्स लिप्डिस पॉंडलाइटर्स कोई परिशानिया होती है तो आप अपना डॉक्री चेक अप भी करना है और सूरी की रोश परिटी से रिलेटेड कोई समस्या है तो उसको भी प्यार से एंडल कीजे टैकल कीजे व्यवसाय में चूक भूल ना करें और ससुराल पक्षा के साथ जितना हो सके आप स्पेस बना के चलें विवाही जीवन के साथ ही जोड़े के साथ भी द्यान से रहें आपके लिए एक परम अच्छी बात यह होगी कि कुछ आपको ऐसे व्यवसाय करने हैं जिसमें आपके प्रॉपर्टी से रिलेटेड व्यवसाय हैं तो उसमें तेजी पकड़ सकते हैं आपके दृति स्थान पर सूर्य की सिति प्रकाश डालेगी इस बात पर के कितना संचित धने और कितना और होना चाहिए आपके लिए मित्थ और राशि आपके लगनपर सूर्य की द्रिष्टी और बुद्ध की द्रिष्टी शुक्र की द्रिष्टी सब द्रिष्टियां शुप द्रिष्टियां पढ़ रहे हैं मंगल की द्रिष्टी पढ़ रहे हैं उसकी चर्चा मैंने कोटे भाई बेनों से फायदा मिलेगा उत्सा पराकरम खूब बढ़ेगा विवाहित जीवन और वेबसाइक जीवन के जुड़े के साथ काम होंगे नेक नामी होगी कोई काम नया शुरू करना है तो आप कर सकते हैं आपको अगर शादी करने की योग आये हुए हैं जैसे कि म मिन जाएदा या कोई नौकरी आपके महमा पक्षिक के साथ में कोई बैंकिंग रिलेटेड कोई लोन से रिलेटेड वो हो जाएंगे आपके और साथ-साथ आपका धन भी आएगा संचित धन भी बनेगा परिवार में खुशी रहेगी लेकिन अपना पैसा समाल के रखें ब जादा गुस्से बाजी में अपना को नुकसान ना घरा बैठें इस बात की मैं आपको अभी से आगा कर देती हूं ये भी याद रखेंगे आपके बच्चों के साथ आपके रिलेशन बहुत अच्छे रहेंगे आपकी मित्रता हैं आपको बहुत सपोर्ट करेंगी आपके रिलेटेड काम खुल जाएंगे आपके कुछ काम ऐसे होंगे जिसमें आप चाहते हैं कि आप बच्चों के साथ मिलके काम करें मित्रों के साथ मिलके काम करें वेफसाय बढ़ाएं तो ये काम आपके हो सकते हैं आपकी परसनालीटी से रिलेटेड कई सारे काम आपके हो सकत सकता है पैत्रिक संपत्ति और साथ में केसे इस विवाद में आपको मुक्ति मिल सकते हैं कन्याराशी के लिए आपका द्रश्म दिश्टिपेश सूर्य का डारेक्ट जो प्रभाव है वो आपके गवर्मेंट रिलेटेड़ काम पेपर बाजी या आपके कुछ काम है जिसमें नौकरी चाहिए या इंक्रिमेंट चाहिए ओदे के लिए या आपको कोई पद चाहिए प्रतिष्टा चाहिए इजद सम्वान चाहिए तो उसमें आपका काम हो सकता है बशर्ते के आप मा की तवियत का ध्यान रखें हार्ट से रिलेटेड समस्या हैं आपको या उनको हैं समल के रहें बीमारी से साफधान रहें सूर्य द्वादेश बाव का स्वामी है द्वादेश बाव बीमारी का देतक होता है तोड़ा सा बच के विदेश रिलेटेट काम समल के करें यात्राओं में खाना पिना दवाईयां साथ लेकर जाएं और खर्चों पर कंट्रोल रखें तुलाराशी के लिए आपके लगनेश के मित्र नहीं सूर्या फिर भी आपके लाभेश्टों है और जाकर बैठते हैं वो धनुराशी में पराकरम भाव में उच्साह देते हैं आपके लाभाव का सामी पराकरम भाव में तो पैसा पाने के लिए आपकी जद्दो जहेद चाल आपके लिए बड़ी मज़ेदार बात है कि आपके दितिय भाव में बैठे हैं जहां पर आपको कुछ लाव हुआ है गवर्मेंट से रिलेटेड बोलने चलने से भाषन देने से नेतागिरी अभी नेतागिरी करने से आपकी बड़े ओदे से इंक्रिमेंट से तो आपका ये इंक्रिमेंट वगरा ड्यू है और आपको घर परिवार से सपोर्ट आपके पैसों का बढ़ना आपके पिता से सहयोग मिलना आपके कुछ कामें से जो आपको बैंकिंग रिलेटेड बैवार करने थे कुछ पेपर बाजी करनी थी उसब कर लो फटा-पट क्योंकि ये बारा सपोर्ट करता है और शुकर की बात हम बात में करेंगे धनुराशी आपके लिए बहुत अच्छा समय आपका भागेश है आपके लगन में आके बैठा है बड़ा कोई भाग या खुलने वाला सरप्राप्त हो सकता है आपके कुछ नए ने काम हो सकते हैं आपके कुछ reward reward सन्मान के दिन चल रहे हैं बस आप अपनी body अपना mind sound कीजिए perfect कीजिए ताकि आपको आने वाले काम फटापट लेने में मदद मिले यात्राओं से फायदा मिलेगा एक अंद्रित देखूं तो आपके लिए समय बहुत अच्छा है मकर राशी मकर राशी के लिए आपके अश्टमेश होते हैं सूर्य द्वादश में चले गए दोनों ही स्थिति में भले ही उनकी ताकत काइम है लेकिन आपके लिए नुकसान दायक है आपके रिकारक नहीं है और अक्तम और द्वादश दोन्हों इस तान जो है बीमारी के स्थान होते हैं तो हड्डिस कलतान था के स्माइन से related कोई समस्या है तो सन की ही रोशनी में बैठके आप दुरगा के या आप शिव जी कजाब करें जिससे आपको यह समस्या आएं जो हैं खत्म होती नजर आएंगी आपके ससुराल पक्षा के साथ उलजेना आपके प्रेम संबंदों में उलजेना खर्चों पर इन प्रकारें अपना समय यह निकालने 11-12 दिन का और आगे भी दो महीने तक आपको समय निकालना है कैसे यह मेरे आने वाले वीडियो में देखिएगा क्योंकि अभी से मैं उसकी चर्चा नहीं कर रही हूं कुम्भराशी आपके लिए मकरशी की तरह ही कुछ ऐसी स्थिति हो सकती थी लेकिन अब विवाहे जीवन के साथ ही से आपको सपोर्ट विवसेग जीवन के साथ ही से सपोर्ट कुछ बिजनेस का बढ़ जाना कुछ बच्चों से सपोर्ट कुछ आगे बढ़ जाना और नेक नामी होना कुछ एवार्स मिल जाना सूर्य का यह उतरा शाड़ नक्षत्र में जाना आपके केसेज विवाद और पहितरिक संपती से विवादों बर प्रकाश और उनसे बहार निकल जाना आपके लिए शुब है पढ़ाई ग्यान मारक प्रशस्त होना और साथ में आपका व्यवसाय या नौकरी से रिलेटेड फाइदा होना मित्रगरों से फाइदा मीन राशी अच्छी खबर है कि दश्वभाव में सूर्य बहुत प्रभावशाली होते हैं कोई बड़ा ओधा कोई बड़ा पद प्रतिश्टा सम्मान या गौर्मेंट रिलेटेड बोडी से काम नौकरी का लगना वेफसाय का बढ़ना नेतागिरी अभी नेताग चैक से ब्क्र चैक बढ़ना वेफे उडर्मेंट प्रभाव में ठीज कर दो कोई आपकी रश्य ओद आग सकते हैं फिर मिलूगी आगया दीजे धनवाद और नमस्कार गौग बलीछ यू कॉठ गोण कुर्दाइ चारों में बेंटी जो नहीं हो करके भी है देखिये चल्ड़ यालू भी नी से नीना सही जापती आगों का सपना ही सही जूम लेने दो, गाल लेने दो, नाच लेने दो ऐसे बॉड़ी को बोला जाता है कि आप रिलैक्स हो रहे हो आप रिलैक्स हो रहे हो, वाकई में वो रिलैक्स हो जाती है फिर आप अपने एक एक अंग को बोलिए आपके शिखा रिलेक्स हो गई, आपके बाल रिलेक्स हो गई, आपका माता रिलेक्स हो गई, आपकी आँखे रिलेक्स हो गई, ऐसा मैसेज दीजे, यह आपका शरीर है, और आपकी बॉड़ी में मेडिटेशन जो है करने से पहले आपकी ये वस्था होती है जैसे आप सब भी बैठे हो यहाँ पर आपके कुंडिलिनी शक्ती का निवास होता है जिसे गुदाद्वार कहते है जैसे आपके का निवास होता है जैसे आपके का निवास होता है